नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल गरुड धर्मार्थ पर। दोस्तों, अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं, तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि 19 सितंबर 2024 यानि गुरुवार के दिन पित्रपक्ष की द्वितियत थी पढ़ रही है। दोस्तों और दोस्तों, ये वो गुरुवार है जो पित्रपक्ष महीने में पढ़ने वाला सबसे बड़ा गुरुवार है, क्योंकि यह पित्रपक्ष महीने का अपना एक अलग महत्व होता है। पित्रपक्ष महीने में आपके पित्र इस धर्ती पर आते हैं, और यदी हम उनको प्रसन्ड करने के लिए कोई भी उपाय करते हैं, तो वो आप से प्रसन्ड हो जाते हैं। तो दोस्तों, इस गुरुवार के दिन आपको ये उपाय अवश्य ही करना चाहिए। और दोस्तों, आप सभी लोग जानते हो, गुरुवार का यदि सबसे बड़ा कोई उपाय है, तो वो साथ चने की दालवाला उपाय है। तो दोस्तों, इस गुरुवार द्वितिये के दिन आप लोगों को इस साथ चने की दालवाले उपाय को जरूर करना है। बहुत सारे लोग होंगे जिन लोगों ने इस उपाय को ना किया हो। मतलब पूरा साल निकल गया, उन्होंने किसी भी दिन इस साथ चने की दालवाले उपाय को ना किया हो। पर दोस्तों, आपके पास एक आखरी मौका बचा हुआ है, जो कि 19 सितंबर के दिन है, तो इस दिन आप लोगों को इस वाले उपाय को जरूर कर लेना है, भले ही पूरे साल भर इस उपाय को ना किया हो. पर यदि आपने इस श्राध्ध पक्ष महीने की द्वितिय तिति के दिन यदि इस वाले उपाय को कर लिया, तो आपको इस उपाय को करने का वो फल मिलेगा, जिसकी आपने कभी कलपना भी नहीं करी होगी. इसलिए आप लोग इस वाले उपाय को एक बार जरूर कर लेना, त इस उपाय को आज हम बहुत अच्छे से समझाने वाले हैं। इस वीडियो को देखने के पश्चात, इस उपाय को समझने के लिए आपको कोई और वीडियो को देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए दोस्तों, उपाय को शुरू करते हैं। देखिए, ये इस पित्रपक्ष महीने के गुरुवार के दिन, यह इतना खास होता है, इतना महत्वपूर्ण होता है। देखा गया है, कभी कभी बड़े बड़े पूजा पाथ अनुष्ठान से जो मनोकामना पूर्ण नहीं होते, वो पित्रपक्ष महीने के दिन एक छोटे से उपाय करने से ही आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाती है, और बहुत सारे लोग इस उपाय को किया भी है, और उनको इस उपाय को करने का फल भी जरूर मिला है। यदि आप लोग भी इस उपाय को करना चाहते हैं, तो आप इस उपाय को पहले अच्छे से समझ लेना, सुन किस कारण से चल रही है उसका, कुछ भी कारण हो सकता, जैसे पित्र दोश हो सकता है, या किसी भी तरह का मंगल दोश भी हो सकता है, तो इस दिन आप लोगों को ये वाला उपाय कर लेना है, ये एक ऐसा उपाय है, जिस उपाय को यदि किसी विशेश दिन पर किया जाए, तो आप इस उपाय को बहुत ही बड़े और विशेश दिन पर कर रहे हो, तो चलिए, अब के बारे में बात करते हैं, लेकिन उससे पहले आप लोगों को यह जानना आवश्यक है कि आखिर यह उपाय किस समय करना है, किसको करना है और कैसे करना है, तो चलिए, हम आगे आपको वी ज़रूर टाइप कर देना, तो दोस्तों, इस साथ चने की डाल वाले को हमें इस गुरुवार दूज के दिन कैसे करना है, किसको करना है, किस समय करना है और कहां पर करना है, यह सारे सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे, और जो ये वीडियो बात बात आजाए साथ चने की डाल की तो ये सोने पे सुहागा वाली बात हो जाती है और ये एक बहुत ही उपाय हो जाता है इस गुरुवार द्वितिया का तो अब दोस्तों इस साथ चने की डाल वाले उपाय को आखिर करना किसको है सबसे पहले हम लोग वो बात जान लेते हैं तो देखो घर की जो बड़ी माताएं बहने होती है उन माताओं बहनों में से कोई भी एक बड़ी माता बहन इस वाले उपाय को कर सकती है और दोस्तों य यदि आप चाहे, तो अपने घर में से सभी सदस्यों को भी इस उपाय को करवा सकते हैं। यदि किसी व्यक्ति की खुद की कोई मनोकामना, खुद की कोई दुख और परेशानी है, जो कि वह अपने लिए ही करना चाहता है, इस वाले उपाय को तो वह खुद अपने लिए भी कर सकता है। भी कर सकती है। माताएं बहने यदि घर में उपस्थित ना हो या वह यह वाला उपाय न कर पा रही हो, तो फिर घर का कोई बड़ा सदस्य भी इस काले तिल वाले उपाय को कर सकता है। चाहे फिर वह पुरुष ही क्यों न हो, उसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। अब दोस्तों, इस साथ चने की डाल वाले उपाय को हमें करना कहां पर है। देखो, इस उपाय को हमें मंदिर में ही करना है। बहुत सारे लोग प्रश्न करते हैं। अब यदि आप पूछो कि भाई साहब सबसे उत्तम समय कौन सा रहेगा इस साथ चने की डाल वाले करने का, तो हम आप से बस यही कहेंगे कि इस उपाय को आप सुबह के समय करेंगे तो ज्यादा बहतर होगा, बाकी यदि शाम के समय भी करेंगे तो भी अच्छा होगा। उसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। तो अब दोस्तों, जो अगली सबसे बड़ी और महत्वपूर्ण बात आती है, वो ये आती है कि सुबह यदि हम उपाय को करेंगे, तो हमें कितने बजे से लेकर कितने बजे तक के बीच में करना है। और शाम के समय प्रदोश काल में करेंगे, तो हमें कितने बजे कर, कितने बजे के बीच में करना है। तो देखो सुबह जितनी जल्दी हो सके, आप उपाय को करने की कोशिश करना। बाकी यदि किसी कारणवश लेट भी हो जाओ, थोड़ी देर भी हो जाए, तो 10 या 11 बजे तक भी आप उपाय कर लेना, पर 12 बजे से ज्यादा देरी ना हो, ठीक है, इस बात का ध्यान रखना, उसके पश्चात में दोस्तों, यदि शाम के समय प्रदोशकाल की बात करें, प्रदोशकाल का जो समय है होता है, वो शाम के 6 बजे से शुरू हो जाता है, म आप इस उपाय को 7 या 8 बजे के बीच में भी कर सकते हो, मतलब शाम के 6 बजे से रात 8 बजे के बीच में आप कभी भी इस वाले उपाय को कर सकते हो, उसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है, परंतु गुरुवार के दिन कोशिश करना कि समय के अंतरगत ही कर लो, उपाय के लिए आपको मात्र साथ चने की डाल लेना है। इसी के साथ मैं आपको एक तांबे के पात्र के अंदर शुद्ध जल लेना है। और इन दोनों सामगरी को लेकर के आपको भगवान शीवा के मंदिर में पहुंच जाना है। गुरुजी ने बताया है कि यह उपाय आ देकर शाम तक किसी भी समय कर सकते हैं। देखो दोस्तों, आपके पास जो साथ की डाल है, सबसे पहले तो उन पर आपको थोड़ा सा जल डाल करके उन्हें गीला कर लेना है। अब इस चने की डाल को आपको अपने सीधे हाथ की हथेली पर रखना है और आपके जीवन में जो दुरभाग्य चल रहा है, आपके जीवन में जिन भी कार्यों में आपको रुकावट उत्पन्न हो रही है, जिन भी कार्य में आप बार बार असफल हो जाते हैं, तो आपको प्रार्थना करनी है। हे महादेव, मुझे इन सभी कार्यों में सफलता प्राप्त हो, तथा म जितने भी कार्य अटक बस सभी परिपूर्ण हो और ये साथ चने की दाल आपको भगवान शिवा के शिवलिंग पर समर्पित कर देना है। जितना सा उपाय करना है आपको आपके जीवन का जितना भी दुर्भाग्य है वह सभी दूर होगा। नहीं कर रहे हैं तो आपको ये उपाय जरूर करना है। देखिए इस उपाय को करने के लिए मात्र आपको एक गुड का लेना है। इसी के साथ मैं आपको एक तांबे के पात्र के अंदर शुद्ध जल लेना है। देखिए गुरुवार के दिन यदि हम गुड वाले जल से उपाय करते हैं तो बहुत ही चमतकारी माना जाता है और इससे जो हमारा ब्रहस्पति ग्रह है वह भी मजबूत होता है। ब्रहस्पति ग्रह यदि हमारा मजबूत होता है तो हमें कभी भी जीवन में धन संपदा की कमी नहीं होती है। हमारे जीवन दुरभाग्य होता है वह भी सौभाग्य में बदल जाता है। तो देखिए दोस्तों इस उपाय के लिए आपको एक गुड का टुकडा लेना अब दोस्तों इसे गुड के टुकड़े को आपको उससे जल के पात्र के अंदर डाल देना है और गुड से युक्त जल आपको तैयार कर लेना है। आप इस जल को आप भगवान शिव की शिवलिंग पर अर्पित कर देना है। इस प्रकार से यह गुड वाला जल समर्पित कर देता है। शिवलिंग पर उसके जीवन में कैसी भी कोई भी मनोकामना होगी। वो हमारे महादेव परिपूर्ण कर देते हैं। तो आपको मनोकामना पूर्ती के लिए यह छोटा सा और सरल सा उपाय भी अवश्य ही करना। चावल यानि की अक्षत के दाने लेना है। देखिए चावल के दानों को लेते समय आपको ध्यान रखना है कि यह कहीं से भी तूटे हुए या फिर खंडित नहीं होने चाहिए। इसी के साथ में आपको थोड़ा सा पीला चंदन भी लेना है। अब देखो दोस्तों सबसे पहले तो इन सभी सामगरियों को लेकर के आपको पहुँच जाना। भगवान शिव के मंदिर में देखिए दोस्तों सबसे पहले तो आपके पास जो चावल के दाने हैं उनमें आपको ये पीला चंदन थोड़ा सा डाल देना है और उन चावल के दानों पर आपको थोड़ स्वर्ण के समान हो चुके हैं और ये जो आपने चावल के दाने स्वर्ण के सामान जो तैयार किये हैं इन्हें आपको शिवा के शिवलिंग पर समर्पित कर देने हैं ब्रहस्पतिश्वर महादेव का मन से समरण करते हुए देखो गुरु जी ने बताया है कि जो भी व्यक परिद्रता है, उससे भी उसको मुक्ती मिलने लगती है। अब दोस्तों अंत में जो आपके पास एक तांबे के पात्र के जल है, इसे भी आपको भगवान शिव के शिवलिंग पर अरपित कर देना है। आपके जितने भी कार्य में आपको रुकावटें आ रही हैं, बस सभी दूर होती जाएंगी। दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं चोथे विशेश उपाय के बारे में। देख देखिए, इस उपाय के लिए आपको दो दीपक लेने होंगे। दोनों ही दीपक आप मिट्टी का प्रयोग करना होगा, और एक दीपक के अंदर आपको लंबी बाती का प्रयोग करना होगा, लंबी बाती वाले दीपक के अंदर आप वाला जो धागा आता है कलावा का, उसकी बाती का प्रयोग भी आप लंबी बाती वाले दीपक के अंदर कर सकते हैं। देखिए, दो दीपक वाला ये चमतकारी उपाय केवल गुरुवार की रात्री में ही किया जाता है। इसी लिए आपको इस उपाय को बहुत ही ध्यान से समझना, इसी के साथ मैं आपको ग्यारह काले तिल के दाने लेना है, और इसी के साथ मैं आपको मात्र एक छुटकी हल्दी भी लेनी हो पहले तो आपके पास जो एक गोल बाती का दीपक, उसे आपको तुलसी जी के वहाँ पर प्रज्वलित करना है, दीपक को प्रज्वलित करते समय आपको सदैव नमो भगवते वासुदेव आया, इस मंत्र का ग्यारह बार जाप कर लेना है, अब देखिए दोस्तों, आप जो ग्यारह काले तिल के दाने लेकर के आये हैं, उन्हें आपको अपने सीधे हाथ में रखना है, और जो आपने गोल वाला दीपक प्रज्वलित किया है, माता तुलसी जी के वहाँ पर, उसके ऊपर से आपको इन ग्यारह काले तिल को गड़े ही की दिशा में घुमाना है, दीपक गुरुवार की रात्री में प्रज्वलित करते हैं, तो इससे हमें हमारे कर्ज में राहत मिलती है, हमारे में धन प्राप्ति के नए नए मार्ग खुलते हैं, हमारा यदि कोई भी कार्य रुका हुआ है, तो वह भी परिपूर्ण होता है, देखिए, गोल बाती का ज माता धन लक्ष्मी को समर्पित होता है, इस प्रकार से आपको ये दीपक प्रज्वलित कर देना है, अब जो आपके पास लंबी का दीपक है, एक छुटकी हल्दी है, तो इससे आपको ले करके पहुँचना है, अपने घर के मंदिर में, आपके घर के मंदिर में, माता लक् अब दोस्तों, आपके पास जो एक छुटकी हल्दी है, उसे आपको अपने सीधे हाथ में रखना है, और इस एक छुटकी को आपको उस दीपक के उपर से 11 बार की दिशा में घुमाना है, और आपको सदैव महालक्ष्मी नमह मंत्र का जाप करते रहना है, और इस एक छुटक हल्दी को आपको उसे दीपक के अंदर डाल देना है, देखिए, एक छुटकी हल्दी वाला जो दीपक है आपके जीवन से दुरभाग्य को समाप्त करता है, माता लक्ष्मी की आपको कृपा प्राप्त करवाएगा, धन प्राप्ति के आपके जीवन में नए नए मार्ग ब झाल झाल